आज की इस कक्षा में हम प्रश्नावली 9.1 के प्रश्नों को हल करेंगे। प्रश्न नंबर एक है, हल कीजिए तथा सारणी को पूरा कीजिए। ये एक सारणी दिया गया है, इस सारणी में ये ब्लैंक स्थान जो है, रिक्त स्थान है, इसे हमें भरना है और पहले हल करना है। तो यह इसका पहला मैं देख रहा हूं, ये है क्रय मूल्य, ये दिया हुआ है, विक्रय मूल्य भी दिया हुआ है। तो अब इससे क्या लाभ होगा या हानि होगा, और अगर लाभ होगा तो लाभ प्रतिशत और हानि होगा तो हानि प्रतिशत बताना है। तो आइए एक एक करके हल करते हैं। इसका पहला पह, प्रश्न नंबर एक का पहला ये है, क्रय मूल्य हमारा दिया हुआ है और विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य है 250, विक्रय मूल्य है 225। तो क्रय मूल्य बराबर 250, विक्रय मूल्य बराबर 225। तो हम देख रहे हैं कि क्रय मूल्य ज्यादा है और विक्रय मूल्य कम है। जब क्रय मूल्य ज्यादा होता है और विक्रय मूल्य कम होता है तो क्या होगा, हानि होगा। तो हानि कितना का हो रहा है इसे, तो यह हानि हो रहा है, हानि का फॉर्मूला हमारा है क्रय मूल्य घटाओ विक्रय मूल्य। तो क्रय मूल्य है 250 और विक्रय मूल्य 225, तो यहां हानि हो गया 25 रुपए का। तो यहां पर हमारा हानि आ गया 25 रुपया। तो ये तो हम भर दे रहे हैं यहां पर, ये हो गया हमारा 25। और इसके बाद अब हमें हानि प्रतिशत निकालना है। तो प्रतिशत हानि, इसका क्या फॉर्मूला है, हानि बटा क्रय मूल्य गुना 100। तो हानि है हमारा 25 और क्रय मूल्य है 250, और ये हो गया गुना 100। तो 25 से हम अगर हम यहाँ भाग देते हैं तो ये 10 बार में चला जाएगा और 10 से हम इसको काटेंगे तो ये एक ये शून्य ये शून्य कट गया, हमारा बच गया 10, यानी प्रतिशत हानि कितना हो गया 10 प्रतिशत। तो यहाँ पर हम लिखेंगे 10। इसका प्रश्न संख्या दो, क्रय मूल्य दिया हुआ है और प्रतिशत लाभ दिया हुआ है, तो हमें यहाँ लाभ निकालना होगा और विक्रय मूल्य निकालना होगा। तो देखिए इसे कैसे बनाते हैं। तो क्रय मूल्य है हमारा 750 और प्रतिशत लाभ है ये है 30। तो वास्तविक लाभ जो होगा ये कितना होगा, ये हो जाएगा 30 बटा सौ और गुना 750। तो ये शून्य कट गया, ये शून्य कट गया और इससे ये शून्य कट गया, तो हमारा ये आ गया दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस रुपये। तो क्रय मूल्य ये है और लाभ ये है, तो विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, विक्रय मूल्य बराबर क्रय मूल्य जोड़ लाभ। लाभ। तो क्रय मूल्य है हमारा 750 और ये लाभ आ गया 225, तो ये कितने हो गए नौ सौ पचहत्तर रुपये। तो हमारा आ गया यहाँ पर आ, विक्रय मूल्य यहाँ चाहिए था, ये है नौ सौ पचहत्तर, नौ सौ पचहत्तर और लाभ, तो लाभ है 225। तीसरा प्रश्न देख रहे हैं, यहाँ क्रय मूल्य दिया हुआ नहीं है, विक्रय मूल्य है और लाभ है, तो हम क्रय मूल्य कैसे निकालेंगे। तो आ, क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा, क्रय मूल्य बराबर हो जाएगा विक्रय मूल्य घटाओ लाभ।
तो विक्रय मूल्य कितना है? 450 और लाभ है 20, तो क्रय मूल्य हो गया 430 रुपया। अब क्रय मूल्य निकल गया तो अब हम लाभ प्रतिशत निकालेंगे, चूंकि यहां लाभ हो रहा है तो प्रतिशत लाभ बराबर आ, ये हो जाएगा लाभ बटा क्रय मूल्य और गुना 100। तो ये शून्य और ये शून्य कट गया, तो ये आ गया 200 बटा तैतालीस। तो 200 में अगर 43 से आप भाग देंगे तो ये आ जाएगा आपका, भाग देखिए खुद देखेंगे, चार दशमलव छः पाँच प्रतिशत। तो यहाँ पर हमारा आ गया, ये क्रय मूल्य आ गया 430, 430 और लाभ प्रतिशत हो गया चार दशमलव छः पाँच। अब हम चौथा प्रश्न ले रहे हैं। यहाँ क्रय मूल्य दिया हुआ है और हानि प्रतिशत दिया हुआ है, तो हानि कितना हो जाएगा, हानि निकालेंगे तो हानि हो जाएगा पंद्रह प्रतिशत है तो पंद्रह बटा एक सौ और ये क्रय मूल्य छः सौ पचास। तो ये शून्य और ये शून्य कट गया और ये पाँच से दो और ये पाँच से तीन, तो ये गुना करेंगे तीन पचे पंद्रह, हाथ में रहा एक, तीन छह अट्ठारह और एक उन्नीस बटा दो, और ये भाग देंगे तो हो जाएगा दो नमा अट्ठारह, एक बच गया पंद्रह, दो सते चौदह और दशमलव हो गया पाँच, इतना रुपया हानि हो गया, ये ये हानि हो गया संतानवे दशमलव पाँच। तो हमको विक्रय मूल्य निकालना है, तो विक्रय मूल्य क्या होगा, क्रय मूल्य, क्रय मूल्य घटाओ हानि, तो हानि कितना है 97.5। तो इसे आप घटा के देखें तो ये घटाने के बाद आ जाएगा आपका, आप स्वयं से घटाएंगे पांच सौ बावन दशमलव पाँच शून्य ये रुपया।
तो यहाँ पर हम विक्रय मूल्य लिखेंगे पाँच सौ बावन दशमलव पाँच और ये हानि, यहाँ हानि है, हानि हो रहा है 97.5। अब पांचवा प्रश्न, यहाँ विक्रय मूल्य दिया हुआ है और हानि दिया हुआ है और हमें क्रय मूल्य निकालना है और हानि प्रतिशत निकालना है। तो क्रय मूल्य इस स्थिति में, हानि की स्थिति में क्रय मूल्य क्या होता है? विक्रय मूल्य जोड़ हानि। तो विक्रय मूल्य है हमारा एक हजार और हानि है दो सौ रुपया, तो क्रय मूल्य हो जाएगा हमारा बारह सौ रुपया, एक हजार दो सौ रुपया। तो अब क्या निकालना है हमें? हानि प्रतिशत। तो ये प्रतिशत हानि ये होगा हानि, हानि कितना था 200 बटा क्रय मूल्य, ये 1200 और गुना ऊपर 100। तो ये, ये दो शून्य, ये दो शून्य कट गया और ये, आ, दो से, आ, चार से, चार से चार तिहाई बारह और ये चार से पचास, है ना। तो ये हो गया पचास बटा तीन। तो तीन से आप भाग देंगे, तीन एका तीन, आ, दो बच गया बीस, तीन छक अट्ठारह और फिर दो बचेगा तो यानी सिक्स और बार बार सिक्स आएगा तो ये सेवन प्रतिशत, सोलह दशमलव छः सात प्रतिशत। तो यहाँ हम लिखेंगे क्रय मूल्य बारह सौ और ये हानि प्रतिशत हो गया सोलह दशमलव छः सात। प्रश्न संख्या दो, निम्न प्रश्नों के प्रतिशत लाभ या हानि ज्ञात कीजिए। तो इसका पहला प्रश्न है, एक कुर्सी दो सौ रुपया में खरीदी गई तथा 250 में बेची गई। तो यहाँ क्रय मूल्य हमारा हो गया दो सौ रुपया और विक्रय मूल्य 250। हम देख रहे हैं कि विक्रय मूल्य क्रय मूल्य से ज्यादा है, तो ऐसी स्थिति में क्या होता है? लाभ होता है।
और तो लाभ बराबर क्या होगा? विक्रय मूल्य घटाओ क्रय मूल्य। तो विक्रय मूल्य हमारा 250 है और क्रय मूल्य 200, तो इसे हम घटाते हैं 250 से 200, तो हमारा आ गया 50 रुपया। तो लाभ हमारा आ गया है 50 रुपया। अब लाभ प्रतिशत निकालना है, तो इसका फॉर्मूला क्या है? लाभ बटा क्रय मूल्य गुना 100। तो यहां रखते हैं 50 बटा 200 और गुना 100। ये शून्य और ये शून्य कट गया, ये 5 से हमने 20 को काटा 4 बार और ये 4 से 100 को 25 बार, तो ये आ गया 25 प्रतिशत। तो प्रतिशत लाभ यहां आ गया 25 प्रतिशत। अब प्रश्न संख्या दो देखते हैं। एक डिक्शनरी चार सौ पच्चीस रुपया में खरीदकर चार सौ रुपया में बेची गई। तो हम देख रहे हैं कि जिस दाम में हम खरीद रहे हैं यानी क्रय मूल्य है, विक्रय मूल्य उससे कम है, तो ऐसी स्थिति में क्या होगा? हानि होगा। तो क्रय मूल्य हमारा 425, विक्रय मूल्य चार सौ रुपया, ये हानि हो गया है। तो कितने का हानि होगा? तो ये हम निकालेंगे क्रय मूल्य घटाओ विक्रय मूल्य। तो हमने 425 से 400 घटा दिया तो हमारा हानि आ गया 25 रुपया, यानी डिक्शनरी को बेचने में 25 रुपया की हानि होती है। तो हमें अब निकालना है प्रतिशत हानि। तो इसका फॉर्मूला क्या है? हानि बटा क्रय मूल्य गुना 100। तो ये हो गया 25 बटा 425 गुना 100। तो 25 से हम 425 को काटते हैं तो ये 17 बार में होगा, तो ये हो गया हमारा एक सौ बटे सत्रह प्रतिशत। तो हमारा हानि प्रतिशत आ गया सौ बटे सत्रह प्रतिशत। तीसरा प्रश्न देख रहे हैं, एक कमीज एक सौ पचास रुपया में खरीदकर 225 में बेची गई। तो यहाँ क्रय मूल्य कम है और विक्रय मूल्य ज्यादा है, अर्थात लाभ होगा। तो यह प्रश्न ठीक वैसे ही बनेगा जैसे पहला नंबर प्रश्न बना है, है ना। पहला नंबर में लाभ हुआ था, ठीक इसी तरह से बनेगा। चौथा नंबर, एक फ्रॉक 250 में खरीदकर 150 में बेची गई। यहां हम देख रहे हैं कि क्रय मूल्य ज्यादा है और विक्रय मूल्य कम है, यानी ये हानि में बेचा जा रहा है। तो आ, यह प्रश्न हमारा दूसरा नंबर प्रश्न जो हमने बनाया है ठीक उसी तरह से बनेगा। आ, ये तीसरा और चौथा को आप खुद से बनाएं। प्रश्न संख्या तीन, एक टीवी 5500 में खरीदकर 25% लाभ पर बेचा गया, विक्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। तो क्रय मूल्य हमारा दिया हुआ है 5500 और प्रतिशत लाभ क्या दिया हुआ है, ये है 25%।
तो शुद्ध लाभ जो होगा वो क्या होगा? तो इसका फॉर्मूला हम जानते हैं, ये क्या है, आ, ये जो लाभ प्रतिशत है बटा एक सौ गुना पाँच हजार पाँच सौ। तो ये शून्य और ये शून्य, ये शून्य और ये शून्य कट गया, तो हमारा क्या आ जा रहा है, 25 से 55 को आप गुना करेंगे तो ये आ जाएगा एक हजार तीन सौ पचहत्तर। तो हमारा लाभ यहाँ हो जा रहा है एक हजार तीन सौ पचहत्तर रुपया। तो विक्रय मूल्य हमें निकालना है, तो विक्रय मूल्य का हमारा क्या फॉर्मूला है, विक्रय मूल्य बराबर क्रय मूल्य और जोड़ लाभ। तो क्रय मूल्य हमारा था पाँच हजार पाँच सौ और लाभ कितना हुआ है यहाँ एक हजार तीन सौ पचहत्तर। तो इसे हम जोड़ देते हैं, तो ये पाँच सात पाँच तीन आठ और पाँच और एक छः, तो विक्रय मूल्य आ गया छः हजार आठ सौ पचहत्तर रुपया। प्रश्न संख्या चार, एक साइकिल को 2500 में बेचने पर 20% की हानि होती है, साइकिल कितने रुपए में खरीदी गई थी? तो यहाँ विक्रय मूल्य दिया हुआ है और हानि प्रतिशत दिया हुआ है, हमें साइकिल का क्रय मूल्य निकालना है। तो ये विक्रय मूल्य हमारा है, विक्रय मूल्य बराबर दो हजार पाँच सौ और ये प्रतिशत हानि है, प्रतिशत हानि बीस प्रतिशत। तो हमें निकालना क्या है, क्रय मूल्य, ये निकालना है। तो इसे हम इस तरह से निकालते हैं। मान लिया मान लिया कि क्रय मूल्य, चूंकि हमें क्रय मूल्य निकालना है इसे इसलिए इसे इसे ही हम मानते हैं ये एक सौ रुपया। तो प्रतिशत हानि हमारा है, यानी सौ में हानि कितना है, बीस रुपया। इसलिए इस स्थिति में हमारा विक्रय मूल्य क्या हो जाएगा, एक सौ यानी क्रय मूल्य घटाओ हानि, ये हो जाएगा अस्सी रुपया। जब विक्रय मूल्य अस्सी रुपया है तो क्रय मूल्य बराबर हमारा कितना है? एक सौ रुपया। एक एक नियम के अनुसार इसलिए जब विक्रय मूल्य एक रुपया है तो क्रय मूल्य कितना हो जाएगा? एक सौ बटा अस्सी। और इस प्रकार जब विक्रय मूल्य दो हजार पाँच सौ रुपया है होगा तो ये क्रय मूल्य कितना हो जाएगा? एक सौ बटा अस्सी गुना दो हजार पाँच सौ। तो यहाँ हम इस शून्य और इस शून्य को काट देते हैं। अब इसे हम दो से काटेंगे तो दो चौके आठ और ये दो पचे दस, ये हो गया। अब इस चार से हम इसे काटते हैं तो चार छक चौबीस, एक बचा दस, चार दूनी आठ और दो बचा तो चार पचे बीस। तो यहाँ पाँच से छः सौ पच्चीस को गुना कीजिए, पाँच पचे पच्चीस का पाँच, पाँच पचे पच्चीस का पाँच, दो, पाँच दूनी दस और दो बारह का आ, दो हाथ में रहा एक, पाँच चक, पाँच छक तीस और एक इकतीस। अर्थात ये, ये क्रय मूल्य कितना आ गया है हमारा? तीन हजार एक सौ पच्चीस रुपया। ये हमारा क्रय मूल्य हो गया। यही हमें निकालना था साइकिल का क्रय मूल्य, इसलिए आ, साइकिल का क्रय मूल्य बराबर आ गया हमारा तीन हजार एक सौ पच्चीस रुपया।